है अगर दोस्तों मैं राज को रहे वार फिर से सवागत करता हूं आपके यूटीब चेनल राज ओलवाट अस्टेटीब दोस्तों जिसागा आप देख पा रहे हैं आजम परने मअल कोंसट के बारे में जो कि लिगार का किमिष्टी का पाहले चेप्टर का दोस्तों यह है दोस्तों मैं परमान सिधान तक बता दिया इसको मोल अवधार्ना बोलते हैं आपका नाइन कलास से सबसे पहले जानते मोल होता क्या मोल दोस्तों एक नमबर है जैसे कि दर्जन आप सुनें होगे ना एक दर्जन में 12 उसलिए मैं इस तरह का नमबर है कि मोल एक क्या है एक संख्या है मोल मोल एक तरह का संख्या अगर मोल का भेल्लू बताओ तो मोल का भेल्लू होता आपका 6.02 तो यह आप यह देख रहे हैं इसको हम आवा गाद्रो संख्या भी बोलते हैं इसको याद रख लगे आवा गाद्रो संख्या बोलते हैं क्योंकि इस नंबर को और विघ्ञानिक नामक नहीं दिया था तो इसको क्या ब planning अगारों पश्या ही वो जड़ से सुझीत करते हैं ठीका चलिए इतना समझ गयाँ अब देखिऊ जड़िया आइस से सुझीद करते हैं इसको एन से सुझीद करते हैं अब दोखो एच यह नंबर वास्ते में बहुत बड़ा है अगर मैं इसकी किमिस्ट्री से बाहर बात करूं तो यह नंबर इतना बड़ा है शेय सो दो के बाद आपना इकीश जिरू लगा दो एक दो तीन चार पांस छह साथ आठ नुवा दस ग्यारह बारह तेरह 14 15 16 17 18 19 20 21 इतना दोस्तों आपका एक मोल होता है एक मोल आपका इतना होता है तो क्या लगता है इतना यूज कभी होगा यह बहुत बड़ा नंबर आप देख सकते हैं आप तो इसको गिन भी नहीं सकते हैं कितना सब्सक्राइब दुश्क्राइब लिखा गया है कितना लिखा गया 6.0 23 गुना टेंट पावर 23 के लिखा गया ठीक है तो आप मोल के बारह में समझ प्रूद्टाइब गया है मोल एक तरह का संख्या जैसे दर्जन आपका संख्या होता है अगर आप बजार जाते बोलते हो मुल उत्ना मंखें वह स्वाल है चले उसको देखते हैं तो देखियें, सबसे पहले हिसाप बनाने केली हमें सबसे पहले का सवाल अगर मोल सबसे पहले देखते हैं मोल कैसे लिखेंगा सबसे लिखेंगे एक मोल कुछ भी हो उससे मतलब नहीं है यह मैंने लिया है इतना होगा मैंने बताया अब या ऐतना होगा या परमानु or बिले होगा यांUNTु यह पर लिखना होगा पृट्टहरा आसा की औरको यह लेकिक अगर अननने हяться स्क्वरस्थी अगर परमानु है तो परमानु भार निकलेगा इतना तक समझ माँ है अब हम देखते हैं मोल समिगें किसी भी एलिमेंट का या या योगी का लिखेंगे अनुका देखिए सबसे पहले लिए मैंने एक मोल हाइड्रोजन एक मोल हाइड्रोजन है इसको देखिए एक मोल हाइड्रोजन का परमानु होता है एक होता है अब दूसरा देखिए एक मोल ऑक्सीजन और लिखेंगे सबसे पहले क्या लिखेंगे सबसे पहले तो एक मोल इतना होगा चैपने लिए एक मोल होगा है अब देखिया अब मैंने यह लिए एक मोल एक मूल एच्टू तो है अब देखे इसका भी लिखे चैनल टू तो यहां एच्टू देंगे ठीक है तो एच्टू क्या है एक अनु है तो हम यह अनु दे दी है अब देखे अब देखे अच्टू का निकालो आप कितना होगा अनु प्रेंग अनु वह तो यह 22 नहीं होगा भाथ्यक्त मैंने गल्ती से लिख दिया है एक मुल एच्टू एक होता है अब देखे पर इसको लिखेंगे छै पॉन जीरो टू नुट पर यहां आईए यहां जो रहेगा परमाणु आपको लिख देना तब यह तो अनुबहर निकलेगा तो इसका कितना होता है एक मोल एक लिखेंगे फिर यह वाला पाट है इसको लिखेंगे और यह अनुबहर लिख आपको लिखेंगे फिर इसका अनुबहर निकाल नहीं जानते हैं तो अनुभार कैसे की अच्चानब यह इसे आगया यह आपको नहीं पता है तो आप उसको देख सकते ठीक है चल यह अनुन लिए क्या लिए है एक मोल सीओ तो इसको देखिए आप से चाहिए चाहिए पूरा था आपका मोल समीक्रण समझ गें इसके बिना आपका मोल वला हिसाब नहीं बन सकता अब हम देखेंगे मोल हिसाब कैसे बनाएंगे अब देखिए आप हम हम चलते हैं हिसाब क्यों अब हमारा हिसाब यह हमारा पुछता है एक या दो नमर का टेस्ट एक्जाम है चाहर मोल ऑक्सीजन का द्रवान निकालिए क्या बोल देखेंगे कि अलिमेंट कौन सा ऑक्सीजन है सबसे पहले ऑक्सीजन का मोल समिक्रण लिख लो तो मैंने आपको यह देख सकते हैं आप जाब थेक्ट होगा तो नि अग्यारव कि अपर में फिर क्या वता होता है एक मोल आक्सिजन ब्राबर इतना द्रौम को देखी समझने वाल कितना एक मोल आकृःब़ 2025 कितना सब्सक्राइब दूसरा सवल देखिया आप 36 गरम जल में जल के कितने अनुह होंगे अब यहां पर अनुब पुछ लिया कुछ नहीं करना सबसे पहले देखेंगे जल इसका सबसे पहले पार आपका पेस पहले पोटो कपी की चलो जाई स्क्रीन सोट लेए आप इसको नेवाल। अगर आपको मोल समिकर नहीं आता तो आप नहीं बना सकते ठीक है चलिए इस साथ को देखते हैं 36 गरम जल में जल के कितने अनु होंगे अब जल बोला है तो जल का पहले मोल समिकर लिख लो तो क्या लिखेंगे एक मोल होता है और दो चैनल का अनु है यह क्या है अनुहार में जल के कितने अनुह होगे अब जल के कितने अनुह होंगे से आपका अनुब पूछ रहा यानि कि यहां से आपका यह पूछ रहा है यानि कि द्रमान से अनुब पूछ रहा है तो मैं कह सकता है अगर इतना है चुकि 18 ग्राम में इतना अनुब है तो 36 ग्राम में कितना हो जागा आपका आपको थोड़ी इंप्रोव्म्मेंट आएगे ठीक है तो आपको थोड़ी इंप्रोव्म्मेंट आएगे ठीक है कि अनुब से मोल पूछ रहा है तो अनुब से मोल संख्या निकाले उसे तरह आप देखिए ग्राम से द्रमान से मोल पूछ रहा है तो आराम से निकाल जागा कि सबसे पहले कुछ निकाल जो होगा उसका पर सबसे मोल संख्या निकाल तब ही बनेगा ठीक है तो यह दोनों सवाल आप अपने से प्रैक्टिस की चीए आपको शुदार आगे आपको लोग हावं से गया मोल संख्या निक्स्ट वीडियो में कर दो आपको लोग इसा और ओते हैंगी यार निक्स्ट प्राइब जो आपको लोगह बनेगा तो प्रैक्टिस वीडिया निक्स्ट झाल झाल